हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाया है COULIFLOWER PIZZA CRUST। ये एगलेस है, GLUTEN FREE है, खाने में बहुत ही टेस्टी है, हल्का है और जल्दी से बन जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक गोभी को काट के अच्छे से वॉश करके रख लिया था। ये ग्रेटेड Parmesan CHEESE है और हम यहाँ पर श्रेडेड Parmesan CHEESE का भी यूज़ करेंगे इसका बेस बनाने के लिए। साथ में मैंने यहाँ पर ले लिया है थोड़ा सा OREGANO POWDER। आप चाहें तो बेसिल, BLACK PEPPER वगैरह का यूज़ भी कर सकते हैं। ये SOY CHUNKS हैं, इनको मैंने POWDER करके रख लिया था। एक फूड प्रोसेसर में या ग्रेटर की हेल्प से हम इस गोभी को अच्छे से फाइन चॉप करके या ग्रेट करके रख लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हम गोभी को रेडी कर लेंगे। हमने इसमें एग का यूज़ नहीं किया है, इसी की वजह से हम इसमें सोया का POWDER डालेंगे, उससे हमें प्रोटीन भी मिलेगा और BINDING भी मिलेगी। एक पैन को गरम करके हम उसमें गोभी को हाई हीट पर पाँच से सात मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि उसकी सारी मॉइस्चर निकल जाए। हमने गोभी को यहाँ पर स्क्वीज़ नहीं किया है, हम उसको हीट करके ही उसका मॉइस्चर को सुखा देंगे। जब मॉइस्चर निकल जाए तो आप एक अलग बोल में इसको निकाल लीजिए या सेम पैन में यूज़ कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच यहाँ पर सोया का POWDER हमने डाल दिया है, या ज़रूरत के हिसाब से आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इससे बहुत अच्छी BINDING हमारे PIZZA CRUST को मिल जाएगी। आप चाहें तो एग का यूज़ भी कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा SALT डाल देंगे, OREGANO डाल देंगे। अगर आप चाहते हैं CHILLI FLAKES फ्लेक्स डालना या BLACK PEPPER POWDER डालना तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तीन चम्मच मैंने यहाँ पर ग्रेटेड Parmesan CHEESE के डाले हैं और तीन चम्मच ही मैंने यहाँ पर श्रेडेड Parmesan CHEESE के भी डाल दिए हैं, मतलब कि इक्वल ऑलमोस्ट क्वांटिटी मैंने यहाँ पर ले ली है। अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और हाथ से हम आटे की तरह से इसको गूंदने की कोशिश करेंगे, जिससे कि ये अच्छे से कंबाइन हो जाएं सारे एलिमेंट्स। तो ये देखिए, अभी ये हल्का सा बंधने लगा है, लेकिन अभी भी ड्राई है। तो इसमें एक से दो चम्मच हम दूध के डाल देंगे। अगर आप वीगन बनाने चाहते हैं तो आप PLANT BASED CHEESE का यूज़ कर सकते हैं एंड PLANT BASED दूध का भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। 10 से 12 मिनट तक हम इस PIZZA CRUST को बेक करेंगे। सबसे पहले 375 डिग्री फ़ारेनहाइट या 190 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। तो एक बेकिंग ट्रे के ऊपर मैंने पार्चमेंट पेपर को लगा दिया था और अब हम इस तरह से हाथों से फैलाते हुए और अच्छी तरह से दबाते हुए अच्छी तरह से प्रेस करते जाएंगे टाइटली इसको, और पिज़्ज़ा की शेप हम राउंड दे लेंगे। आप चाहें तो स्क्वायर या रेक्टेंगल जो भी अपनी पसंद हो उस शेप में आप पिज़्ज़ा बना सकते हैं। जब आप इसको अवन में रखेंगे तो जब इसकी साइड्स गोल्डन होने लगे या ब्राउनिश होने लगे तो समझिए कि हमारा पिज़्ज़ा बनके बेस बनके रेडी हो गया है। तो अब देखिए ये 10 से 12 मिनट तक बेक होने के बाद ये इस तरह से निकल के आया है। जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस या मैरिनारा सॉस, जो भी आप सॉस का यूज़ करना चाहें वो सॉस लगा सकते हैं। अच्छे से फैला देंगे सॉस को। बहुत ज़्यादा सॉस का इस पिज़्ज़ा को बनाने में यूज़ ना करें, क्योंकि कोशिश करें कि इसका क्रस्ट बहुत ज़्यादा सॉगी हम ना करें जब हम इसको बेकिंग के लिए रखें। साथ में ऊपर हम डाल देंगे इसमें मोज़रेला चीज़। चीज़ कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई बेसिल डाल दिया है, ड्राई OREGANO डाल दिया है, BLACK PEPPER डाल दिया है, थोड़ा सा CHILLI FLAKES अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। और ये फ्रेश बेसिल लीव्स का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा इसका फ्रेश सा फ्लेवर आता है। और इस पिज़्ज़ा को हम बेक होने रख देंगे। जब तक पिज़्ज़ा बेक होगा हम इन वेजिटेबल्स को पैन ग्रिल कर लेंगे। तो एक पैन को थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगाकर मैंने यहाँ पर हीट कर लिया था और थोड़ा-थोड़ा ऑयल हम इन वेजेस के ऊपर भी लगा देंगे। एक पियर को भी आज मैंने कट करके ग्रिल होने रख दिया है। आप चाहें तो पाइनएप्पल, पीच, एप्पल या अपनी पसंद का और भी कोई भी फ्रूट आप ग्रिल करके खा सकते हैं। जब इस पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स आने लगे तो समझिए कि आपकी वेजिटेबल्स ग्रिल हो गई हैं। जैसे कि ये टमेटोज़ को अभी मैं निकाल रही हूँ, टमेटोज़ अच्छे से ग्रिल हमारे हो गए हैं। स्वीट पेपर्स हैं, आप दूसरे कलर्स की आपको मिले तो आप उनको भी ग्रिल कर सकते हैं। पिज़्ज़ा हमारा बन के आ गया है, हम इसको काट लेंगे। ठंडा होने के बाद इसका बेस और अच्छे से क्रिस्पी हो जाता है और बहुत ही हल्का ये पिज़्ज़ा खाने में लगता है। GLUTEN FREE है, एगलेस भी है, लेकिन अगर आप लोग एग खाते हैं तो एग का यूज़ किया जा सकता है। ये देखिए इसके बेस से भी ये अच्छे से एकदम परफेक्टली बेक हो गया है। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं कुछ फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के साथ। I hope कि ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। आप मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए and thank you for watching today.